और अब खबर जुझनू के उद्यप्रवाटी से जमानेवता एक बाफिर से शरमसार हो गई विधान सबाक्षेतर के जहाज ग्राम पंचायत के एडवना गाउ में आरोपी दिलिप गुर्जर ने 6 साल की मासूम बच्ची को अपनी हवस का शिकार बना डाला इस गिनोनी वारदात को अंचाम देने के बाद 6 साल की मासूम चिलाने लगी तो परिजन आवाज सुनकर दोड़ पड़े और बच्ची की हालात को देखकर उनके पैरो तले जमीन खिसक गई पीडित बच्ची के परिजनों ने बच्ची को पुलिस थाने लेकर पहुंचे और तहरीर पर पुलिस ने आरोपी के खिलाफ मामला भी दर्श कर लिया लेकिन आपको बता दें कि इस घटना से मानवता शरमसार हो गई नवालक बच्ची का उदैपुर वाटी के सरकारी अस्पताल में मेडिकल करवाया गया आपको बता दें कि अभी हाल ही में उदैपुर वाटी में सिन के अंदर दुशकरम की ये चार घटनाएं हो चुकी है जिसमें दुशकरम के सभी आरोपियों को पुलिस गिरफतार कर चुकी है और इसी को देखते वे उदैपुर वाटी विधान सबक्षेतर में आएद दिन मासूमों के साथ हो रही दुशकरम की घटनाओं के बाद अब विधान सबक्षेतर में मासूम बच्चियों के परिज देखत में हैं उदैपुर वाटी थानादिकारी भगवान साहई मीना ने बताया कि 6 साल के मासूम से दुशकरम करने वाले आरोपी को दिलेप गुर्जर को पुलिस गिरफतार कर चुकी है और अब पोक्सो एक्ट के तहत उस पर मामला भी दर्श किया जाएगा आज एक जाज की महीला परिवादिया ने रिपोर्ट पेस की कि मेरी बत्शी जो से साल की है उसके साथ अड़वाना गाउं का दिलेप गुर्जर नाम के लड़के ने दुशकरम किया है इस पर रिकोर्ट पंजीबद की गई बत्शी का मेडिकल कराया और आरूपी को तलास कर दिली बुजर जो अड़वाना के रेने वाड़ा है उसको गरबदार किया गया तेरी बाएकी लड़की है यह सोच करने के लिए गई थी पास में ही को नोरा सा है और वहाँ एक लड़का है गुजरू का दिली जाम का उसने बच्ची को पकड़ लिया बच्ची जो से चिलाई